Hello friends, Excelankush Excel for finance के इस सेशन में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों ये सेशन हमारा लास्ट सेशन है और इस सेशन को हम इस वीडियो से एंड करेंगे। और ये दोस्तों एंड नहीं है, बल्कि हम आगे आने वाले दिनों में बहुत सारे आपको न्यू न्यू कोर्सेज प्रोवाइड करने वाले हैं और इससे एडवांस लेवल पर अगर आपको सीखना है तो आप मुझसे ज़रूर कांटेक्ट करें। तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे कि अमोर्टाइजेशन टेबल होता क्या है। तो दोस्तों अमोर्टाइजेशन टेबल एक ऐसा टेबल होता है जिसके बेसिस पे आपको लोन इवैल्यूएशन करना होता है, उसके टोटल पेमेंट को इवैल्यूएशन करना होता है, per month payment, quarterly payment, जिस तरह से भी आप पेमेंट कर रहे हैं तो उसका बैलेंस कैसे कैसे डिडक्ट होगा और फाइनली आपका जब बैलेंस क्लियर हो जाता है तो वैल्यू को कैसे हम ज़ीरो करेंगे और ये वैल्यू कैसे हम कंप्यूट करेंगे। तो सारी चीज़ों को हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि आपका प्रिंसिपल अमाउंट मैंने आपको कैलकुलेट करना बताया था, आपको मैंने इंटरेस्ट अमाउंट कैलकुलेट करना बताया था, तो वो सारी चीज़ों को हम स्टेप बाय स्टेप चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको बोला था कि डेटा टेबल आप एक कंप्यूट कर ले। तो डेटा टेबल बेसिकली आपको कैसे कंप्यूट करना है मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उस वीडियो को जाकर देखें ताकि जो भी आपका डाउट है वो क्लियर हो जाए। Then इसको कैलकुलेट करने के बाद मैंने आपको PPMT calculate करना बताया था। तो PPMT calculate करने के लिए सिंपली इक्वल टू करना है, PPMT लिखेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे। सबसे पहले रेट होगा, रेट जो होगा वो डिवाइडेड बाई 12 होगा क्योंकि मैं जो कंडीशन लिया हूँ वो मंथ के बेसिस पे है और ये जो B4 है इसको मैं फिक्स करूँगा क्योंकि इसको मुझे सब में कैलकुलेट करना है। Then मैं N पर सिलेक्ट करूँगा जो कि ऑलरेडी मंथ में है, तो मुझे इसको कुछ भी नहीं करना है, केवल फिक्स कर दूंगा। तो मुझे इसको मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी ये चेंजेस है। और माइनस कर दूंगा मैं अमाउंट को और इसको मैं फिक्स कर दूंगा। तो दोस्तों ये PMT का फॉर्मूला है और PPMT में बस आपको सेकंड वाले डेटा में यहाँ पर क्या करना होता है, पीरियड यानी कि इसको ऐड कर देना होता है। बाकी जो सेम होता है कैलकुलेशन उसी तरह से हम करेंगे। तो इस तरह से आप फॉर्मूला को लिख लें, then enter कर ले। उसके बाद आपको सिंपली इसको डबल क्लिक करके ड्रैग कर देना है। तो इस तरह से आपका कैलकुलेशन हो गया। Then हम बात करेंगे IPMT की। तो सिंपली इक्वल टू करेंगे और जो टोटल वैल्यू है इसको आप फिक्स कर देंगे और इसमें से आप माइनस कर देंगे इस PMT को और इंटर कर देंगे। तो इस तरह से आपका जो IPMT है आप इसको डायरेक्टली इंटरेस्ट को डायरेक्टली इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। अब मैं आपको एक मज़ेदार बात बताता हूँ। जब आप इस अमाउंट को ऐड करेंगे तो ये जो अमाउंट है ये टोटल लोन के बराबर होगा और जब आप इस अमाउंट को कैलकुलेट करेंगे तो ये जो होगा ये एक्स्ट्रा अमाउंट होगा। It means कि आपने टोटल लोन लिया है 1,80,000, तो आपका जो पेमेंट है वो 1,80,000 हो गया, ये आपका क्लियर हो गया। Then आपने एक्स्ट्रा पैसा कितना दिया, तो आपने 33,684 रुपीज़ 52 पैसा एक्स्ट्रा दिया है, यानी कि आपने ये अमाउंट कैसे निकलता है तो इसको सेलेक्ट करेंगे, Then multiply करेंगे 36 से, तो देखिए ये जो टोटल अमाउंट है आप इसको माइनस कर दीजिए इसमें से, तो आपका देखिए बैलेंस निकल जाएगा 33,684.52। तो देखिए यहाँ पे मैं उस चीज़ को डायरेक्ट इस तरह से दिखाया, तो ये आपका टोटल वैल्यू है, लेकिन हर मंथ आपने कितना इंटरेस्ट दिया, हर मंथ आपने कितना प्रिंसिपल दिया और उसके बेसिस पे आपका बैलेंस इवैल्यूएशन कैसे करेंगे, तो इक्वल टू करेंगे, टोटल लोन आपका कितना है 1,80,000, इसमें से माइनस करेंगे जो पहला पेमेंट है। दोस्तों हम इस चीज़ को माइनस नहीं कर सकते हैं, ये जो 5,935 रुपीज़ है इसको आप माइनस नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसमें प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों एडेड है, तो आप केवल प्रिंसिपल अमाउंट को ही इस अमाउंट में से माइनस करते हैं, इंटरेस्ट एक्स्ट्रा होता है। Then enter करेंगे और उसके बाद जो सेकेंड आपका निकलेगा वो किससे निकलेगा, तो अब 1,80,000 नहीं रहा आपका अमाउंट लोन का, अब आपके पास बैलेंस जो है वो इतना है। Then इसमें से आप माइनस करेंगे सेकंड पेमेंट को और ये कंटिन्यूअसली चलेगा, तो सेकंड वाले को आप सिंपली ड्रैग कर दें और फाइनली आप पाएंगे कि आपका जो वैल्यू है वो ज़ीरो हो गया। अब आप यहाँ पे एग्जैक्टली चेक कर सकते हैं कि आपने फर्स्ट मंथ में कितना पेमेंट किया, कितना इंटरेस्ट दिया और कितना बैलेंस रह गया है। अगर कोई यूज़र आपके पास 14 मंथ में आता है, बोलेगा कि कितना बैलेंस बाकी है, तो डायरेक्टली आप इस चीज़ को देखेंगे और बोल देंगे कि आपका 1,17,233.85 रुपीज़ बाकी है। तो इस तरह से आप डायरेक्टली इवैल्यूएशन कर सकते हैं, उसको प्रिपेयर कर सकते हैं, जिसके बेसिस पे आप यहाँ पर देख पाएंगे कि आपका जो कैलकुलेशन है बहुत ही सिंपल और इजी वे में हो गया है। तो यही दोस्तों आपका लोन अमोर्टाइजेशन टेबल होता है। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि अगर आप PPMT, IPMT और PMT को समझ गए हैं तो आप अमोर्टाइजेशन टेबल इजीली बना सकते हैं। अब इसके बेसिस पे आप इवैल्यूएशन कर सकते हैं। Then हम क्या करेंगे, इसका एक ग्राफ बनाएंगे। तो ग्राफ कैसे बनाएंगे, तो सिंपली मैं मंथ्स को सिलेक्ट करूंगा और PPMT को सिलेक्ट करूंगा। इसको सिलेक्ट करके आपको सिंपली क्या करना है, इंसर्ट में जाना है और यहाँ से आपको एक कॉलम ग्राफ सिलेक्ट करना है। तो यहाँ से ग्राफ आप बना लें। जब भी इसका ग्राफ बनेगा तो ये हमेशा अप स्केल पर जाएगा और ग्राफ में आपको चेंजेस करना मैंने बताया था, तो मंथ्स आपको नहीं चाहिए। Then edit data में जाएंगे और मंथ को सिलेक्ट करके सिंपली रिमूव करके ओके कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए ये आपका वैल्यू शो कर रहा है। तो इस तरह से आपका वैल्यू डिस्प्ले कर रहा है और आप इसको और बड़ा करके देख सकते हैं पूरे क्लियर फॉर्मेट में। तो देखिए ये धीरे धीरे लेवल इसका क्या हो रहा है, अप हो रहा है। Then मैंने आपको लेआउट चेंज करने के बारे में भी बताया था, आप इस तरह से इसका लेआउट भी बदल सकते हैं। आपको लेआउट जैसा रखना है आप वहाँ से चेंज कर लीजिए, या फिर आप उसको क्विक स्टाइल में इस तरह से चेंज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने डेटा को ग्राफ में भी शो कर सकते हैं। और आपके पास अगर न्यू वर्जन है तो ये बहुत सारे डिफरेंट स्टाइल्स अवेलेबल होंगे। ओल्ड वाले वर्जन में बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है। ये सारे चीज़ों को मैंने स्टेप बाय स्टेप ऑलरेडी आपको बता चुका है। तो इस तरह से आप सारे ऑप्शंस को प्रैक्टिस करें। लिवरेज मैंने आपको बताया, कैपिटल बजटिंग के डिफरेंट टेक्निक्स मेथड्स मैंने आपको बताया, लोन अमोर्टाइजेशन बताया, चार्ट को कैसे प्रिपेयर करेंगे, column chart, pie chart, scatter chart most important. और फिर मैंने आपको PPMT, IPMT और PMT से रिलेटेड बहुत सारे फंक्शंस बताए, फाइनेंस से रिलेटेड लोन कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसका एमोर्टाइजेशन टेबल कैसे बनता है, हर पीरियड का लोन आप कैसे निकालेंगे, उसका प्रिंसिपल, इंटरेस्ट, बैलेंस, सारे चीज़ों को आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। Then मैंने आपको डेटा टेबल के बारे में बताया। तो इन सब चीज़ों से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताएं, आप मुझे ग्रुप में मैसेज करें ताकि मैं आपके लिए एक वेबिनार अरेंज करूँ और उस वेबिनार में मैं आपके सारे डाउट्स को क्लियर करूँगा। साथ ही साथ मैं आपके जो भी रिलेटेड टॉपिक है उसके लिए मैं अलग से आपको एक वीडियो प्रोवाइड करूँगा, जैसा कि मैंने ऑलरेडी आपको बोला था। और जो भी टॉपिक में आपको डाउट है आप प्लीज़ उसको डिस्कस करें। तो इस वीडियो को हम यहाँ पर एंड करने वाले हैं और आगे आने वाले सेशन में हम डिफरेंट कोर्सेज लेकर आएंगे। और अगर आप कोर्सेज में इंटरेस्टेड, अगर आप प्रैक्टिकल ओरिएंटेड चीज़ों को सीखना चाहते हैं तो हमसे जुड़े, क्योंकि हम प्रैक्टिस फाइल्स आपको प्रोवाइड करते हैं और नोट्स प्रोवाइड करते हैं। और वो जो प्रैक्टिस फाइल होते हैं वो बेस्ड होते हैं वीडियोस से रिलेटेड और बहुत सारे कंटेंट आपको यूट्यूब में अवेलेबल हो जाएंगे, लेकिन इंस्टेंट आपको कोई भी रिप्लाई नहीं करेगा, आपको कोई भी गाइड नहीं करेगा, साथ ही साथ आपको कोई प्रैक्टिस फाइल प्रोवाइड नहीं करने वाला है। तो हम आपको हर चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं, सारी फैसिलिटी आपको दे रहे हैं, बेस्ट लर्निंग एनवायरनमेंट आपको दे रहे हैं, ग्रुप ऑप्शन प्रोवाइड कर रहे हैं, डेली डिस्कशन। तो सारे चीज़ों को आप लेकर बेहतर प्रोडक्टिविटी लेवल पर अपने काम कर सकते हैं। आप हर एक एरिया में जो भी आप एरिया से रिलेटेड वर्क करते हैं, आप वर्क कर रहे हैं उससे रिलेटेड हम आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। हम बहुत सारे डिफरेंट कोर्सेज पर भी वर्क कर रहे हैं जो कि जल्दी हमारे पैनल पर अपलोड होगा और उससे रिलेटेड अगर आपको जो भी डाउट है तो आप मुझसे ज़रूर डिस्कस करें। तो thank you very much ExcelAnkush के साथ जुड़ने के लिए। Happy learning.